योगकारकाध्याय में हम अब वृष लग्न में उत्पन्न जातकों के शुभ और अशुभ ग्रह देखेंगे। जीव शुक्रेन्द्व पापा शुभौ शनि दिवाकरौ राजयोग करैश शौरिर्बुद्धस्त्वल्प शुभप्रद जीवोदयो कुजश्चापि शंति मारक लक्षणा वृष लग्नोद्भ भयस्वेव फलान्योहानि सुरभि। वृष लग्न में उत्पन्न मनुष्य के गुरु, शुक्र, चंद्र ये पाप फलप्रद, शनि और रवि शुभप्रद है। शनि राजयोग कारक और बुध अल्प शुभ देने वाले हैं। गुरु, शुक्र और चंद्रमा ये तीनों तथा मंगल ये मारक होते हैं। इसमें हम देखेंगे वृषभ लगन, लगन भाव और षष्ठ भाव के स्वामी शुक्र होंगे। तो यहाँ पर शुक्र की मूल त्रिकोण राशि षष्ठ भाव की तुला राशि है और यह लग्नेश है। तो जैसा कि हमने पहले पढ़ा कि तीन छः ग्यारह के स्वामी अशुभ फल देते हैं, तो यहाँ पर क्योंकि यही छः में शुक्र की मूल त्रिकोण राशि है और यह तीन छः ग्यारह के स्वामी हमें अशुभ फल देते हैं, तो शुक्र जो है पाप फल देने वाला होगा। शुक्र इसमें वृष लग्न की कुंडली में शुक्र पाप फल देने वाला होगा। नेक्स्ट हम बुध पर आते हैं, जो कि द्वितीय भाव और पंचम भाव के स्वामी हैं। तो जैसा कि हमने पहले पढ़ा कि दो बारह आठ भावों के स्वामी सहचार्य से फल देते हैं, तो यहाँ पर बुध क्योंकि पंचमेश भी है और यह बुध की कन्या राशि बुध की मूल त्रिकोण राशि है, तो इसलिए हम कहेंगे कि बुध जो है मारक भाव का स्वामी भी है, मारके मारक भाव का स्वामी भी है और पंचमेश भी है, इसलिए बुध का अच्छा फल भी होगा और बुरा फल भी होगा। तो हम कहेंगे कि बुध मिक्स्ड फल देगा, अर्थात जब बुध शनि या सूर्य के साथ होगा तो वह बहुत अच्छा फल देगा, नहीं तो बुध मिक्स्ड फल देगा, मतलब सम रहेगा, बुध अल्प शुभ देने वाला होगा। फिर आते हैं यहाँ पर चंद्रमा पर। चंद्रमा तीसरे भाव का स्वामी है और हमने बताया कि तीन छः ग्यारह भाव के स्वामी अशुभ फल देने वाले होते हैं, तो चंद्रमा भी यहाँ पर अशुभ फल देने वाला है। लेकिन तीन छः ग्यारह में जैसा हमने पहले बताया कि तीन छः ग्यारह के स्वामी उत्तरोत्तर ज़्यादा अशुभ होते हैं, मतलब तीन का सबसे कम अशुभ, फिर छः का उससे ज़्यादा, ग्यारह का सबसे ज़्यादा।
तो तीन तो यहाँ पर चंद्रमा जो है एक ही घर का स्वामी है, एक ही राशि का स्वामी होता है चंद्रमा और तीसरे भाव का स्वामी है। तो यह अशुभ तो है, लेकिन जब यह कुछ शुभ फल देने वाले ग्रहों के साथ होगा तो यह अच्छा फल दे सकता है। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं सूर्य पर। सूर्य ग्रह यहाँ पर चतुर्थेश है, तो सूर्य यहाँ पर अच्छा फल देने वाला है, शुभ फल देने वाला है, केंद्र का स्वामी है और शुभ फल देने वाला है। उसके बाद हम आते हैं मंगल पर। मंगल जो कि यहाँ पर सप्तमेश और द्वादशेश है, यह मारक है, मारक भाव में है और यह द्वादशेश भी है। हमने पहले बताया कि दो बारह आठ के स्वामी सहचार्य से फल देते हैं और यहाँ पर यह सप्तमेश या सप्तमेश होकर यह मारक भाव में है, इसलिए मंगल यहाँ पर मारक फल देगा। फिर आते हैं बृहस्पति पर। बृहस्पति यहाँ पर अष्टमेश और एकादशेश है। तीन छः ग्यारह के स्वामी बुरा फल, अशुभ फल देते हैं और यह उत्तरोत्तर बलि होते हैं। मीन्स ग्यारह ग्यारह ग्यारहवें भाव का स्वामी सबसे ज्यादा अशुभ फल देने वाला है। तो ग्यारहवें भाव, यहाँ पर बृहस्पति ग्यारहवें भाव का स्वामी और अष्टमेश है, तो अष्टमेश होने के कारण यह सबसे ज्यादा बुरा फल देने वाला इस कुंडली में वृषभ लगन में बृहस्पति है। उसके बाद हम आते हैं दस और ग्यारह, नवमेश और दशमेश यहाँ पर शनि है और शनि यहाँ पर राजयोग कारक है, क्योंकि केंद्र स्थानों में सबसे ज्यादा बलि स्थान दसवां स्थान है और त्रिकोण स्थानों में सबसे ज्यादा बलि स्थान नौवां स्थान है, तो यहाँ पर शनि राजयोग कारक है। इस प्रकार हम समराइज करें इसको पूरे को, तो वृषभ लगन की कुंडली में शुभ फल देने वाले शनि सबसे ज्यादा शुभ फल देने वाला है। शनि यहाँ पर राजयोग कारक है। नवमेश और दशमेश होकर शनि यहाँ राजयोग कारक है। फिर सूर्य, सूर्य यहाँ चतुर्थेश है और यह शुभ फल देने वाला है। बुध यहाँ पर मिक्स्ड फल देने वाला है। गुरु यहाँ पर सबसे ज्यादा अशुभ फल देने वाला है। और फिर चंद्रमा है, शुक्र है, मंगल यहाँ मारक है। धन्यवाद।